हेलो दोस्तों, welcome to my channel Neetika study point. और आज हम बात करेंगे Cell organelles के बारे में या फिर कोशिकांग के बारे में। हमने अपनी पिछली वीडियो में जाना कि कोशिका मुख्य तीन भाग से मिलकर बनी हुई होती है। बाहरी लेयर जिसे कोशिका झिल्ली कहा जाता है, इसके अंदर पाए जाने वाला कोशिका द्रव्य और बीच में केंद्रक। आज हम बात करेंगे कि कोशिका में कितने प्रकार के organelles पाए जाते हैं, आखिरकार ये organelles होते क्या हैं। तो यहाँ पे कोशिका के अंदर जो कोशिका द्रव्य पाया जाता है उसमें अनेक संरचनाएं उपस्थित होती हैं जिन्हें कोशिकांग या फिर Cell ऑर्गेनेल कहा जाता है। हम आज बात करेंगे कि कोशिका में मुख्यतः कितने प्रकार के कोशिकांग पाए जाते हैं, जिनमें प्रमुख है अंतःप्रद्रव्यी जालिका या फिर endoplasmic reticulum. सेकंड यहाँ पे है हमारा राइबोसोम, थर्ड गोल्जी उपकरण या फिर Golgi complex, यहाँ पे फोर्थ है लाइसोसोम, पांचवें नंबर पे है mitochondria, छठवें नंबर पे है लवक या फिर Plastid, और सातवें नंबर पे यहाँ पे हो जाएगा रसधानी जिसे Vacuole कहा जाता है, और यहाँ आठवें नंबर पे तारककाय, नौवां माइक्रोट्यूब्यूल्स। तो चलिए देखते हैं एक एक करके इनके बारे में। तो यहाँ पे हमारा सबसे पहला जो कोशिकांग है वो है अंतःप्रद्रव्यी जालिका या फिर endoplasmic reticulum. जंतु एवं पादप कोशिकाओं के कोशिका द्रव्य में अत्यंत सूक्ष्म झिल्लीदार अनियमित नलिकाओं का घना जाल होता है, इन्हें अंतःप्रद्रव्यी जालिका कहते हैं। यह लाइपोप्रोटीन की बनी हुई होती है और कोशिकाओं में समांतर नलिकाओं के रूप में फैली हुई होती है। कोशिकाओं में इनका विस्तार या फिर जो फैलाव है वो कभी-कभी केंद्रक के बाहर झिल्ली से प्लाज्मा झिल्ली तक।
होता।
endoplasmic reticulum दो प्रकार के पाए जाते हैं। पहला है चिकनी या फिर स्मूथ endoplasmic reticulum जिसे एस ई आर कहा जाता है, और दूसरा है खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका या फिर रफ endoplasmic reticulum जिसे आर ई आर कहा जाता है। स्मूथ endoplasmic reticulum अंतःप्रद्रव्यी जालिका जिसे कहा जाता है हिंदी में कि झिल्ली जो है बाहरी झिल्ली है वो चिकनी होती है, इसकी सतह पर राइबोसोम नहीं पाए जाते जिसके कारण यह चिकनी होती है। ये लिपिड स्राव के लिए उत्तरदायी होते हैं। हमारा दूसरा जो प्रकार है रफ endoplasmic reticulum, इसकी जो बाहरी झिल्ली है उसके ऊपर छोटे-छोटे कण पाए जाते हैं जिन्हें राइबोसोम कहा जाता है। चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका वसा एवं कोलेस्ट्रॉल संश्लेषण में भाग लेती हैं। खुरदुरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका प्रोटीन संश्लेषण में मदद करते हैं।
endoplasmic reticulum जालिका जो है अंतः कोशिका परिवहन तंत्र का निर्माण करती हैं। ये कोशिका द्रव्य में अनुवांशिक पदार्थों को केंद्रक से आने जाने का पथ बनाती है। यह कोशिका द्रव्य को यांत्रिक सहारा प्रदान करती हैं। यह कोशिका विभाजन के समय कोशिका प्लेट एवं केंद्रक झिल्ली के निर्माण में भी भाग लेती हैं। अब हम बात करेंगे हमारा जो दूसरा कोशिकांग है राइबोसोम के बारे में। इसकी खोज पैलेड ने 1955 में की थी। ये ऐसे कण हैं जो केवल इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी से ही दिखाई पड़ते हैं। ये अंतःप्रद्रव्यी जालिका की झिल्लियों की सतह पर सटे हुए होते हैं। जैसे हमने अभी पहले देखा कि ये जो बाहरी झिल्ली है रफ endoplasmic reticulum की, उसकी सतह पर पाए जाते हैं या फिर ये अकेले भी गुच्छों के रूप में कोशिका द्रव्य में पाए जा सकते हैं। जो राइबोसोम गुच्छों के रूप में कोशिका द्रव्य में पाए जाते हैं, उन्हें पॉलीराइबोसोम या फिर पॉलीसोम कहते हैं। ये रचनाएं प्रोटीन और आरएनए की बनी होती हैं। राइबोसोम का यदि हम कार्य देखें तो राइबोसोम प्रोटीन संश्लेषण में भाग लेती है। हमारा यहाँ पे तीसरा जो कोशिकांग है वो है गोल्जी उपकरण या फिर Golgi complex. इसकी खोज कैमिलो गोल्जी ने अठारह ईस्वी में की थी। साधारण सूक्ष्मदर्शी से यदि हम देखें तो यह मुड़ी हुई छड़ या फिर गुच्छों के समान प्रतीत होती है। इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी से देखने पर ये चारों तरफ से झिल्ली से घिरी हुई अनेक समांतर नलिकाओं या फिर जो चपटी कुंडली या फिर जिसे सिस्टर्नी कहा जाता है की तरह होते हैं। कुंडिकाओं या फिर जिसे सिस्टर्नी कहते हैं के एक सिरे पर छोटी छोटी वेसिकल स्थित होती हैं। इसके अतिरिक्त नीचे की तरफ बड़ी बड़ी Vacuole पाई जाती हैं। गोल्जीकाय की झिल्लियों का संपर्क अंतःप्रद्रव्यी जालिका या फिर endoplasmic reticulum जालिका या फिर ईआर की झिल्लियों से रहता है। गॉल्जीकाय कुछ यूकैरियोटिक कोशिका, स्तनधारी की लाल रुधिर कणिका, जीवाणु एवं नीलहरित शैवालों में नहीं पाए जाते हैं। ये कोशिका का मुख्य स्रावण अंगक है। यह लाइसोसोम एवं पराक्सीसोम के निर्माण में मदद करता है। पादप कोशिका के विभाजन के समय यह कोशिका प्ले, प्लेट बनाने में मदद करता है। हमारा यहाँ पे नेक्स्ट कोशिकांग है लाइसोसोम। यदि हम इसकी खोजकर्ता की बात करें तो इसकी जो खोजकर्ता है वो डी डवे द्वारा उन्नीस अट्ठावन ईस्वी में किया गया था। यह बहुत ही सूक्ष्म कोशिकांग है जो छोटी-छोटी वेसिकल्स या फिर पुटिकाओं के रूप में पाए जाते हैं। इसके चारों तरफ एक पतली झिल्ली पाई जाती है। इसका आकार बहुत ही छोटा है, थैली के समान होता है। इनमें कुछ ऐसे एंजाइम पाए जाते हैं जो कि जीव द्रव्य को घुला देने या फिर उसे नष्ट कर देने की क्षमता रखते हैं। जब कभी भी किसी कोशिका की कोशिकीय उपापचय में व्यवधान या फिर रुकावट आता है, जिसके चलते जो कोशिका हैं वो क्षतिग्रस्त हो जाती हैं, तो ये जो लाइसोसोम होते हैं वे फट जाते हैं और इनमें जो मौजूद इनके अंदर जो एंजाइम पाया जाता है वह अपनी ही कोशिका को पचा लेते हैं और उसे नष्ट कर देते हैं। इसके फलस्वरूप जो कोशिका होती है उसकी मृत्यु होती है, हो जाती है। अतः इसे आत्महत्या की थैली भी कहा जाता है। यह कोशिका में प्रवेश करने वाले बड़े कणों एवं बाह्य पदार्थों का पाचन करता है। यह अंतःकोशिकीय पदार्थों तथा अंगकों के जो टूटे फूटे भाग होते हैं जिसकी ज़रूरत कोशिकाओं की नहीं, कोशिकाओं को नहीं होती, उसका ये पाचन कर लेते हैं और कोशिका को साफ करने का कार्य करते हैं। यह जीवाणु एवं विषाणु से भी रक्षा करते हैं। हमारा जो नेक्स्ट कोशिकांग है वह है माइटोकॉन्ड्रिया। इसकी खोज अल्टमैन ने अठारह सौ नब्बे में किया था। यह कोशिका द्रव्य में पाए जाने वाली बहुत महत्वपूर्ण रचना है जो कोशिका द्रव्य में बिखरी रहती है। अल्टमैन जिन्होंने इसे खोजा था उन्होंने इसका नाम बायोब्लास्ट रखा था, लेकिन इसके बाद एक और वैज्ञानिक है बेंडा, उन्होंने इसका नाम माइटोकॉन्ड्रिया रख दिया। इसका आकार और जो शेप है वो परिवर्तनशील रहता है, मतलब बदलता रहता है। यह कोशिका द्रव्य में कणों या फिर सूत्रों, छड़ों या फिर गोल आकार में पाए जा सकते हैं। प्रत्येक माइटोकॉन्ड्रिया एक बाहरी झिल्ली एवं एक अंतः झिल्ली से चारों ओर घिरी रहती है। इसके बीच में एक तरल युक्त गुहा होती है जिसे माइटोकॉन्ड्रियल गुहा कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रियल जो गुहा है उसकी भीतरी झिल्ली में अनेक प्रवर्ध निकले होते हैं। इन प्रवर्धों को क्या कहा जाता है? क्रिस्टी कहा जाता है। और ये जो माइटोकॉन्ड्रियल गुहा के जो मैट्रिक्स होते हैं उसमें लटके हुए होते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया को ऊर्जा उत्पन्न करने के कारण कोशिका का ऊर्जा गृह या फिर power house of the cell कहा जाता है।
अब हम बात करेंगे हमारा नेक्स्ट जो कोशिकांग है लवक, जिसे Plastid इंग्लिश में कहा जाता है। यह केवल पादप कोशिकाओं में पाए जाते हैं। यह कोशिका द्रव्य में चारों ओर बिखरे हुए रहते हैं। ये आकार में मुख्यतः अंडाकार, गोलाकार तथा तस्तरीनुमा हो सकते हैं। इसके अलावा ये भिन्न भिन्न आकार के भी होते हैं। यदि हम लवक की बात करें तो यह मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं, अवर्णी लवक, वर्णी लवक और तीसरा है हरित लवक। पहला है अवर्णी लवक, जिसे ल्यूकोप्लास्ट भी कहा जाता है। यह पौधों के उन भागों की कोशिकाओं में पाया जाता है जो सूर्य के प्रकाश से वंचित रहते हैं, जैसे कि जड़ा एवं जड़ एवं भूमिगत तना। तो यहाँ बात करें अवर्णी लवक या फिर जिसे ल्यूकोप्लास्ट भी कहते हैं, तो यह स्टार्च कणिकाओं एवं तेल बिंदु को बनाने एवं उसे संग्रहित करने में लाभदायक होते हैं या फिर उत्तरदायी होते हैं। इनका कार्य ये है। हमारा जो दूसरा लवक है वो है वर्णी लवक, जिसे क्रोमोप्लास्ट कहते हैं। ये रंगीन लवक होते हैं जो प्रायः लाल, पीले एवं नारंगी रंग के होते हैं। ये पौधों के रंगीन भागों जैसे पुष्प, फल भित्ति, बीज आदि में पाए जाते हैं। हमारा तीसरा जो लवक है वो है हरित लवक, जिसे क्लोरोप्लास्ट भी कहा जाता है। पौधों के लिए हरित लवक बहुत ही महत्वपूर्ण कोशिकीय संरचना है, क्योंकि इसी के मौजूद, इसी में मौजूद जो वर्णक है की सह, की सहायता से ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपन्न करते हैं। इनके बिना पौधे अपना भोजन बनाने में असमर्थ होते हैं, नहीं बना पाएंगे यदि हम सीधी तौर पे कहें तो। इसी कारण इन्हें कोशिका का रसोई घर भी कहा जाता है।
हमारा
नेक्स्ट कोशिकांग है रसधानी या फिर जिसे Vacuole कहा जाता है। कोशिका की रसधानियां चारों ओर से एक अर्धपारगम्य झिल्ली से घिरी रहती हैं, जिसे टोनोप्लास्ट कहा जाता है। रसधानियां छोटी अथवा बड़ी हो सकती हैं। इन रसधानियों के अंदर ठोस या तराल, तरल पदार्थ भरा रहता है। जंतु कोशिकाओं में रसधानियां छोटी होती हैं और यदि हम पादप कोशिकाओं में इसकी बात करें तो पादप कोशिकाओं में Vacuole बड़ी पाई जाती हैं। पादप कोशिकाओं की रसधानियां में कोशिका रस भरा रहता है जो कि निर्जीव पदार्थ होता है। जंतु कोशिकाओं में रसधानियां जल संतुलन का कार्य करती हैं। पादप कोशिका में यह स्फीर्ति तथा कठोरता प्रदान करने में मदद करती हैं।
कुछ एक कोशिकीय जीवों में विशिष्ट रसधानियाँ कुछ अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने में सहायक होती हैं। अब हमारा नेक्स्ट जो कोशिकांग है वो है तारककाय या फिर Centrosome. इसकी खोज बोवेरी ने 1888 ईस्वी में की थी। यह केवल जंतु कोशिकाओं में पाया जाता है। यह एक बेलन जैसी रचना के रूप में दिखती है। यह जंतु कोशिका के केंद्रक के पास एक छोटा सा चमकदार क्षेत्र होता है। इनमें एक या दो सूक्ष्म रचनाएं होती हैं जिसे सेंट्रियोल कहा जाता है। प्रत्येक सेंट्रियोल के चारों ओर धागे की तरह तारक रश्मियाँ दिखाई पड़ती हैं। तारककाय जंतु कोशिका विभाजन में मदद करता है। यह कोशिका में सीलिया एवं फ्लैजिला बनाने में भाग लेता है। यह कोशिका का प्रचलन अंगक कहलाता है। हमारा नेक्स्ट कोशिकांग है माइक्रोट्यूब्यूल्स। यदि हम बात करें माइक्रोट्यूब्यूल्स क्या होते हैं तो ये छोटी-छोटी नलिकाएं, नलिकाकार रचनाएं होती हैं जो कोशिका द्रव्य में पाई जाती हैं। यह कोशिका विभाजन के समय स्पिंडल के निर्माण में भाग लेती हैं। यह सेंट्रियोल, सीलिया, फ्लैजिला आदि के निर्माण में भी भाग लेती हैं। तो दोस्तों, हमारा ये जो टॉपिक था कोशिकांग या फिर organelles जो कोशिकाओं में पाए जाते हैं, वे अब यहाँ पे ख़त्म होता है। यदि आपको मेरा ये जो वीडियो था वो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए और हाँ, बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप मेरे सारे वीडियो देख पाएँ। Thank you for watching.